ओके सो हेलो एवरीवन, आज मैं फिर से आप लोग के लिए कलर से रिलेटेड वीडियो लेकर आ गया हूँ। और आज का जो हमारा कलर का जो पार्ट है वो है 38 पार्ट। और आज के इस कलर के साथ हमारा कलर का जो भी नॉलेज था बेसिक टू एडवांस पूरा टॉपिक हमारा खत्म हो जाएगा। आज मैं आप लोग के लिए, जैसे मैंने बताया था कि पिछले की वीडियो में कि मैं आप लोग के लिए फंकी कलर की वीडियो लेकर आऊंगा। और फंकी कलर जितना आप आसान समझते हो उतना आसान है नहीं, क्योंकि दोस्तों आप लोग ने बहुत बार नोटिस किया होगा कि आप लोग Blue कलर करना चाहते हो, लेकिन कभी कभी क्या होता है कि Blue कलर करने जाते हैं हम लोग तो ग्रीन कलर आ जाता है। वॉयलेट कलर करते हैं तो हमें जिस तरह से वाइब्रेंट वायलेट कलर चाहिए, एक नेचुरल जो अच्छा सा दिखने वाला शाइन, वो कलर हमें नहीं मिलता। कभी कभी डल आप लोग को मिलता है वॉयलेट टाइप में। तो दोस्तों आज मैं आप लोग को इस वीडियो में फंकी कलर किस तरह से एक एडवांस में अच्छी तरीके से और एक बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट मिले कैसे करते हैं मैं आप लोग को बताता हूं। फिलहाल इसके पहले मैं आप लोग को बता दूं कि हमने अभी तक बेसिक टू एडवांस लेवल का कलर से रिलेटेड जो भी टॉपिक सारे कंप्लीट किए, जैसे कि हमने कलर व्हील कंप्लीट किया, बेस कलर क्या होता है, हमारा रिफ्लेक्शन क्या होता है, हमारा कलर ट्यूब कौन कौन से होते हैं, हमारे डेवलपर कैसे वर्क करते हैं, हमारा ब्लॉन्डर कैसे वर्क करता है, और कलर को किस तरह से आप लोग ग्लोबल कलर कर सकते हो, हाईलाइट्स किस तरह से कर सकते हो, ओमरे बालियाज, जो भी नए नए टेक्निक बेसिक टू एडवांस सारा टॉपिक हमने दोस्तों step by step part to part हमने कंप्लीट किया। और आज का जो हमारा पार्ट है वो है 38 पार्ट, और इस 38 पार्ट के साथ हमारा कलर का बेसिक टू एडवांस लेवल का पूरा टॉपिक खत्म होगा। और इसके बाद हम लोग जो हम लोग केमिकल से रिलेटेड जो भी आप लोग का डाउट रहता है, जैसे कि स्मूथनिंग करते समय और आप लोग का जो भी इशू होता है, या फिर कैरेटिन करते समय जो भी इशू होता है, या फिर बोटॉक्स करते समय, या फिर आपने स्ट्रेटनिंग की है तो मेहंदी वाले हेयर्स पर स्ट्रेटनिंग कैसे करनी है, स्ट्रेटनिंग करने के बाद में वेव्स आ गए तो क्या करें, वेव्स ना आए उसके लिए क्या करें, बालों में एक अच्छा सा शाइन आए उसके लिए क्या करें। अब जो वीडियोस हमारे आएंगे केमिकल से रिलेटेड आप लोग के यही सारे वीडियोस आएंगे। फिलहाल ये हमारा जो लास्ट पार्ट है 38 पार्ट जो हमारा फंकी कलर के ऊपर है, इसमें देख लेते हैं कि जो आप लोग कलर करते हो perfect तरीके से क्यों नहीं आता। फंकी कलर में सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं कि फंकी कलर यानी कि जो भी हम लोग कलर करते हैं, जैसे कि Blue कलर हो गया, ग्रीन कलर हो गया, ऑरेंज कलर हो गया, पिंक कलर हो गया, ये सारे कलर हमारे फंकी कलर में आते हैं। और फंकी कलर हमारे स्ट्रिक्स के ब्रांड में बहुत ही अच्छे अच्छे और नए नए टेक्निक्स के जो भी हमारे कलर है वो सारे फंकी कलर हमारे स्ट्रिक्स के ब्रांड में आते हैं। तो ये है हमारे स्ट्रिक्स का फंकी कलर, जिसमें आप लोगों को अलग अलग टाइप के कलर मिल जाएंगे। और जिस तरह से फंकी कलर आते हैं उसी तरह से एक क्रेजी कलर भी आता है। क्रेजी कलर का भी एक ब्रांड है। यहाँ पर है हमारा क्रेजी कलर, और क्रेजी कलर भी आप लोग को जैसे भी अलग अलग टाइप का डिफरेंट टाइप्स के जो भी कलर चाहिए वो सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। लेकिन जब भी आप लोग ये कलर करोगे आप लोग को डायरेक्टली हेयर पर अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि ये डायरेक्टली हेयर्स पर अप्लाई करने पर आप लोगों को कलर बिल्कुल भी नहीं आएगा। और दूसरी बात, इसे आप लोग को प्रीलाइट करना है, लेकिन प्रीलाइट आप लोगों को कितना करना है, प्रीलाइट करने के बाद में इसका अंडरटोन हमें कौन सा चाहिए, कि अगर समझ लीजिए हमें Blue कलर करना है तो कौन सा अंडरटोन चाहिए कि हमारा जो कलर है वो Blue ही आए, वो ग्रीन ना हो जाए। बहुत बार ऐसा होता है कि Blue करने की जगह पे ग्रीन कलर आ जाता है, लेकिन आप सोचते हो हमने कलर तो Blue यूज किया, ग्रीन कैसे हो गया। तो मैं सारा कुछ डिटेल में दोस्तों आज इस वीडियो में बताऊंगा। और हमें वॉयलेट कलर करना है तो हमें कौन सा अंडरटोन चाहिए, पिंक कलर करना है तो कौन सा अंडरटोन चाहिए, यानी कि प्रीलाइट करने के बाद जो अंडरटोन आते उस अंडरटोन की बात कर रहा हूँ। तो आप लोग इस कलर को जैसे मैंने बताया कि डायरेक्टली नहीं कर सकते, इसे करने के लिए आप लोग को सबसे पहले हेयर्स को अच्छी तरीके से प्रीलाइट करना पड़ेगा और कितना लेवल तक प्रीलाइट करना मैं आप लोग को आगे इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताऊंगा। लेकिन उसके पहले आप लोग को एक बात समझ में आनी चाहिए कि जब भी आप लोग क्रेजी कलर या फिर फंकी कलर जो भी है वो आप लोग को यूज करना है, उसे आप लोग को प्रीलाइट करने के बाद डायरेक्टली यूज करना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को इसमें डेवलपर वगैरह यूज नहीं करना। अभी तक हमने जो भी पढ़ा कि कलर हम जब प्रीलाइट करने का डिपॉजिट करते हैं तो उसके लिए हम लोग यूज करते हैं डेवलपर, लेकिन यहाँ पर डेवलपर नहीं, आप लोग को डायरेक्टली प्रीलाइट के बाद में कलर डिपॉजिट करना है। मैं आप लोग को प्रैक्टिकल भी करके दिखाऊंगा किस तरह से आप लोग को ये पूरा प्रोसेस करना है, आप लोगों को कौन सा कलर किस तरह से आएगा कितने लेवल तक। चलिए दोस्तों, आज मैं आप लोग को पूरा डिटेल में बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोग को यहाँ पर व्हाइट बोर्ड पर एक बार पूरा अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर देता हूँ, देन उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकल करके भी मैं दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग को कलर अचीव करना है, जो भी आपको कलर चाहिए। तो समझ लीजिए पहला हमारा कलर हम लेते हैं ब्लू, ठीक है। ये ज्यादातर क्लाइंट को हमारे ब्लू कलर पसंद आता है और ब्लू में बहुत ज्यादा बार दिक्कत हो जाती है। देन सेकेंड हम कलर लेते हैं पिंक, ठीक है, पिंक कलर लेते हैं। उसके बाद में थर्ड कलर हमारा है ग्रीन। इन सबको मैं आप लोग को अच्छी तरीके से पूरा एक्सप्लेन कर दूंगा और फिर उसका प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, जिससे कि आप लोग का जो भी डाउट है वो पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने चार टाइप के कलर लिए है, फंकी colour, Crazy colour, कोई भी दोनों ब्रांड से आप लोग ले सकते हो। यहाँ पर हमें ब्लू कलर चाहिए तो सबसे पहले तो हम लोग करेंगे Prelight. यहाँ दोस्तों जैसे कि आप लोग को पता है कि विदाउट Prelight हमारे हेयर्स पर कलर नहीं आएगा, ठीक है। तो हमें प्रीलाइट्स करना है। अब प्रीलाइट्स यहाँ पर कितना लेवल हमें करना है, जब भी आपको ब्लू कलर करना हो तो आप लोग को Prelight हमेशा 9 टू 10 लेवल आप लोग का लिफ्टिंग होना चाहिए। आपके जो हेयर है Prelight 9 टू 10 लेवल, यानी 9 टू 10 लेवल का अंडरटोन क्या है, 9 टू 10 लेवल का हमारा अंडरटोन है पेलेस्ट येलो, पेल येलो और पेलेस्ट येलो, यानी कि येलो के ऊपर का हमारा 9 टू 10 लेवल में आता है। यानी कि इसमें येलो रहता है लेकिन येलो पूरी तरीके से कब निकलता है, जब 10 लेवल के और ऊपर जाते हैं तब। बट यहाँ पर हमें 9 टू 10 लेवल हम लोग लिफ्ट करेंगे और हमें ब्लू कलर जब हम डिपॉजिट करेंगे तो एक बहुत ही बेहतरीन सा हमें ब्लू कलर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप लोग को एक चीज ध्यान में रखने वाली बात यह है कि जब भी आप लोग ब्लू कलर करोगे तो यहाँ पर आप लोग को इसमें डेवलपर मिक्स नहीं करना। अब यहाँ पर मैं आप लोग को एक चीज बताना चाहूंगा कि हम जब Prelight कर रहे हैं तो 9 टू 10 लेवल क्यों लिफ्ट कर रहे हैं, हम यहाँ पर 7 टू 8 लेवल पर ब्लू कलर क्यों नहीं अचीव कर सकते। तो यहाँ पर आते हैं हम कलर व्हील पर, ठीक है। समझ लीजिए हमारा कलर व्हील, कलर व्हील में हमने लिया रेड, देन येलो और उसके बाद में हमारा यहाँ पर है ब्लू। ये हमारे प्राइमरी कलर है, आप लोग को पता है। देन उसके बाद में हमारा सेकेंडरी कलर रेड और येलो को मिक्स करेंगे होएगा ऑरेंज, येलो और ब्लू को मिक्स करेंगे तो यहाँ पर हमारा बनेगा ग्रीन, देन रेड और ब्लू को मिक्स करेंगे तो यहाँ पर होएगा वॉयलेट। अब यहाँ पर आप लोग को Prelight जो करना है 9 टू 10 लेवल क्यों करना है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप लोग ने 9 टू 10 की जगह पर अगर आप लोग ने 7 या 8 किया तो 7 और 8 में क्या होगा, येलो टोन रहेगा। तो यहाँ पर आप लोग देखिए ब्लू में जब आप लोग देख पा रहे हो कि ब्लू और येलो मिक्स होने पर क्या आ रहा है, ग्रीन कलर बन रहा है। अगर यहाँ पर हमने एट लेवल पे लिफ्ट किया तो हमारा येलो टोन मिल रहा है, तो येलो और ब्लू जब मिक्स होगा तो क्या बन जाएगा, ग्रीन कलर हो जाएगा। इसीलिए आप लोग को यहाँ पर nine to ten level lift करना है, ताकि आप लोग का जो येलो टोन के ऊपर का हमारा जो हमारा अंडर टोन है वो मिले, जिससे कि हमें एक बहुत ही बेहतरीन सा और perfect Blue colour हमें मिल जाए। ठीक है, यहाँ पर आप लोग कलर व्हील की मदद से समझ में आया कि येलो और ब्लू मिलता है तो ग्रीन होता है, लेकिन हम येलो के ऊपर जा रहे हैं, एट पर हमारा अंडरटोन आता है येलो, लेकिन एट के ऊपर हमारा पेल येलो, पेलेस्ट येलो। अगर आप लोग ने जो हमने अंडरटोन के ऊपर पूरा डिटेल में बेसिक टू एडवांस लेवल में हमने कंप्लीट किया है, हेयर कलर साइंस में जाइए, वहां पर पूरा प्लेलिस्ट में हमने डिटेल में पूरा बात किया है, वहां पर आप लोगों को कलर व्हील के ऊपर हमने पूरा डिटेल में बताया है, जिससे कि आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि मैं किस अंडरटोन की बात कर रहा हूँ। और यहाँ पर हो गया हमारा ब्लू कलर कंप्लीट। यहाँ पर आप लोग चाहो तो जब नाइन टू टेन लेवल आप लोग लिफ्ट करो तो यहाँ पर आप लोग पर्पल शैम्पू से वॉश करोगे। या दोस्तों पर्पल शैम्पू से वॉश करें, या फिर जो हमारा शॉस्कॉफ का आता है गुड बाय शैम्पू, उस गुड बाय शैम्पू को भी आप लोग यूज कर सकते हो। यानी कि जो हमारे बालों में येलो टोन रहते हैं उस अनवांटेड टोन को वो बहुत ही अच्छी तरीके से निकालता है, न्यूट्रल करता है, जिससे कि हमारा जो भी कलर डिपॉजिट करते हैं तो बहुत ही perfect हमारा कलर आता है। ठीक है, अब यहाँ तो हो गया हमारा ब्लू कलर। आपको समझ में आ गया कि जब हम ब्लू कलर में एट लेवल तक अंडरटोन रखते हैं तो हमारा ग्रीन क्यों हो जाता है, क्योंकि येलो और ब्लू मिक्स होकर ग्रीन बन जाता है। कलर व्हील के हिसाब से आप लोग समझ लीजिए। इसीलिए हम हमेशा ब्लू कलर करना हो तो नाइन टू टेन लेवल आप लोग को लिफ्ट करना है प्रीलाइट से। ठीक है, और प्रीलाइट आप लोग को हमेशा मैं बोलूंगा कि ट्वेंटी वॉल्यूम से करिए, चाहे तो दो बार करना पड़े तो भी चलेगा, क्योंकि थर्टी वॉल्यूम से करोगे तो क्या होता है, हमारे हेयर जो है वो बर्न हो जाते हैं या फ्रीजी हो जाते हैं। फ्रीजी हो गए तो कुछ मतलब नहीं है। अगर बाल ज्यादा थिक है तब आप लोग थर्टी वॉल्यूम से आप लोग डेवलपर यूज कर सकते हो ब्लॉन्डर के साथ। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर आते हैं पिंक कलर। यहाँ पर वॉलेट में भी आप लोगों को काफी देखने मिलेगा और समझने मिलेगा कि हम यहाँ पर क्या समझा रहे हैं। यहाँ पर पिंक कलर आते हैं। पिंक पर आप लोग जब प्रीलाइट करोगे तो पिंक में आप लोग आराम से अगर एट लेवल भी करते हो तो आप लोग एक अच्छा सा पिंक कलर मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोग को पिंक कलर तो एट लेवल पर ही मिल जाएगा बहुत ही अच्छी तरीके से। हाँ, सेवन या सिक्स रखोगे तो भी पिंक कलर आएगा, लेकिन पिंक कलर क्या आएगा कि हमारे बालों में थोड़ा थोड़ा सा ऑरेंज टाइप का टोन दिखेगा, जो कि हमें नहीं चाहिए। तो ये ऑरेंज टोन नहीं चाहिए, इसलिए हम लोग कम से कम एट लेवल तक तो लिफ्ट करेंगे, क्योंकि आप लोग को पता है कि जब हम लोग बालों को प्रीलाइट करते हैं तो सबसे पहला जो हमारा टोन आता है वो रेड रेड रेड, बाद में रेड ऑरेंज ऑरेंज, फिर येलो फिर येलो करके फिर उसके ऊपर पेल येलो और पेलेश येलो आता है। तो हमेशा रेड आता है, इसीलिए सेवन एट पर भी पिंक आएगा, लेकिन ऑरेंज टोन दिखेगा, तो हमें ऑरेंज टोन नहीं चाहिए, इसलिए हम लोग एट लेवल तक लिफ्ट करेंगे। अब यहाँ पर हमारा थर्ड वाला आता है ग्रीन। तो ग्रीन में आप लोग को अगर एक perfect और एक अच्छा ग्रीन चाहिए तो आप लोग हमेशा जो भी प्रीलाइट करोगे तो प्रीलाइट करो आप लोग हमेशा नाइन लेवल तक। कम से कम आप लोग नाइन लेवल तक प्रीलाइट करिए। एट लेवल पर भी आपको ग्रीन मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोग को देखने मिल रहा है कि येलो और ब्लू मिक्स करने पर भी ग्रीन आ ही जा रहा है। तो येलो टोन अगर आपका होगा तो भी आपको अच्छा ग्रीन मिल जाएगा, लेकिन एक डार्क और एक बहुत ही बेस्ट ग्रीन चाहिए तो नाइन लेवल तक आप लोग अच्छी तरीके से प्रीलाइट करिए, आप लोग को बहुत ही बेस्ट आप लोग का ग्रीन कलर मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ आते सबसे मेन, अब यहाँ पर आते सबसे मेन हमारा वॉयलेट। वॉयलेट कलर बहुत ही आप लोग कोशिश करते हो, कभी फीका वॉयलेट आता है, कभी न्यूट्रल हो जाता है हेयर, आप लोग एक perfect अच्छा शाइन वाला वॉयलेट नहीं मिलता। तो यहाँ पर क्या करें, यहाँ पर आप लोग को प्रीलाइट करना है और प्रीलाइट आप लोग को जो है काफी अच्छी तरीके से करना है, यानी कि आप लोग को जो प्रीलाइट है वो समझ लीजिए कि टेन लेवल तक आप लोग को करना ही है। टेन लेवल से भी ऊपर आप लोग जाओ तो भी चलेगा, क्योंकि उसमें येलो टाइप का जो भी पिगमेंट्स है वो बिल्कुल भी आप लोग का जो पिगमेंट्स है वो येलो पिगमेंट्स नहीं होना चाहिए। ठीक है, आप लोग को टेन लेवल से ऊपर भी आप लोग ने किया, फिर से एक बार आप लोग चाहिए तो ट्वेंटी वॉल्यूम से डेवलपर यूज करिए और उसमें का येलो टोन पूरा अच्छी तरीके से निकाल दीजिए। देन उसके बाद में आप लोग को यहाँ पर जब आप लोग का टेन अंडर टोन से भी ऊपर जब येलो टोन पूरी तरीके से निकल जाएगा तब यहाँ पर आप लोग को पर्पल शैम्पू यूज करना है। अब मैं आप लोग को यहाँ पर ये भी बताता हूँ कि हमें इतना ज्यादा क्यों हमारा अंडर, हमें इतना ज्यादा क्यों प्रीलाइट करना है हमें वॉयलेट कलर के लिए। तो यहाँ पर आते हैं हम कलर व्हील पर। तो कलर व्हील में यहाँ पर आप लोग देख रहे हो कि हमारा जो येलो और वॉयलेट ये अपोजिट में एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री कलर, यानी कि एक दूसरे को कलर कट करते हैं और जब कलर कट होकर ये न्यूट्रल हो जाता है। तो यहाँ पर देख रहे हो येलो, येलो के सामने क्या है हमारा वॉयलेट। तो जब हम इस बालों में अगर हमारा पिगमेंट्स येलो टोन रहा तो ये वायलेट कलर आएगा, लेकिन वायलेट कलर आपका कैसा आएगा, पर्पल टाइप में, मतलब एकदम फीका फीका कलर आएगा। तो हमें एक अच्छा जब कलर चाहिए तो आप लोग को येलो टोन से भी ऊपर का अंडर टोन, यानी कि पूरा अच्छी तरीके से अंडर टोन हमारा येलो टोन का निकल, यानी कि पूरा अच्छी तरीके से हमारे बालों में से येलो टोन का पिगमेंट्स निकल जाना चाहिए। तो हम जब इसका जो टेन लेवल के ऊपर जब हम जाएंगे तो इसमें से येलो टोन का जो पिगमेंट्स है पूरी तरीके से निकल जाएगा। फिर उसे अच्छी तरीके से पर्पल शैम्पू से हम शैम्पू करेंगे और फिर उसे अच्छी तरीके से ड्राई करने के बाद में हम हमारा कलर डिपॉजिट करेंगे। डायरेक्टली आप लोग को यूज करना है फंकी कलर, हम हमारा वॉयलेट कलर यूज करेंगे, डायरेक्टली आप लोग को यूज करना है। हमारा जो फंकी कलर होता है वो डायरेक्टली हम यूज करते हैं, इसमें कोई डेवलपर यूज नहीं करते। तो यहाँ पर समझ में आ गया आप लोग को। अब मैं आप लोग को एक बेसिक बात बताता हूँ कि जब भी आप लोग को ब्लू करना हो, पिंक करना हो, ग्रीन करना हो या वॉयलेट करना हो, वॉयलेट पे थोड़ा ज्यादा ध्यान देना, लेकिन ब्लू पिंक ग्रीन ये जब भी आपको करना है, अच्छा कलर चाहिए तो मैं हमेशा आपको यही बोलूंगा nine to ten level lift करिए, येलो टोन जितना दूर रहेगा बालों में से उतना ही बेस्ट आप लोग का फंकी colour, Crazy colour का रिजल्ट आएगा। ठीक है, तो I hope कि आप लोगों को कलर व्हील की मदद से समझ में आ गया होगा कि जब भी हम Blue colour करते हैं तो हमारा Blue colour में ग्रीन क्यों आ जाता है, क्योंकि उसमें येलो टोन होता है इसीलिए। तो हमेशा आप लोग कोशिश करिए कि 9 टू 10 लेवल तक लिफ्ट करिए, देन आप लोग कलर डिपॉजिट करिए। और कलर जो आप लोग का है क्रेजी और फंकी कलर, फिर से एक बार बताना चाहूंगा कि इसमें डेवलपर यूज नहीं करना है, डायरेक्टली ये यूज होता है। मैं आपको अभी प्रैक्टिकल भी यूज करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोग को करना है। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ हेयर्स है जिसमें मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा। एक हेयर से देख सकते हो आप लोग कि कुछ 9 लेवल तक लिफ्ट है और एक ये हमारा जो है वो 10 लेवल तक बहुत ही अच्छी तरीके से लिफ्टिंग हुआ है। तो इसमें हम लोग वॉयलेट कलर करेंगे जो 10 लेवल तक लिफ्टिंग हुआ है, और दूसरा जो हमारा हेयर्स है जो 9 लेवल तक है उसमें Blue colour करेंगे और दोनों को आप लोगों को करके दिखाएंगे कि किस तरह से हमारा रिजल्ट आ रहा है। तो सबसे पहले आप लोग को अच्छी तरीके से प्रीलाइट कर लेना है। प्रीलाइट आप लोग देख सकते हो कि आप लोग कोई भी ब्लॉन्डर यूज करिए, लेकिन मैं आप लोग को हमेशा यही बोलूंगा कि जो भी ब्लॉन्डर यूज कर रहे हो डेवलपर, आप लोग उसके लिए हमेशा 20 वॉल्यूम ही यूज करिए। अगर बाल ज्यादा थिक है तो ही आप लोग 30 वॉल्यूम यूज करिए, नहीं तो 20 वॉल्यूम से आप लोग वो करिए, चाहे तो दो बार एप्लीकेशन करना पड़े तो भी चलेगा। सबसे पहले आप लोग को फंकी कलर या फिर क्रेजी कलर करना है तो उसके लिए आप लोग को अच्छी तरीके से करना है प्रीलाइट। हेयर्स को बहुत ही प्रॉपर तरीके से प्रीलाइट कर लेना है। प्रीलाइट करने के लिए आप जो ब्लॉन्डर यूज करोगे वो कोई भी ब्रांड का ब्लॉन्डर यूज कर सकते हो। बस मैं आप लोग को यही बोलूंगा कि हेयर्स के अकॉर्डिंग आप लोग को डेवलपर यूज करना है। पतले हेयर्स हैं तो 20 वॉल्यूम यूज करिए, थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा लेकिन बाल आपके खराब नहीं होंगे, फ्रिजी नहीं होंगे, या फिर आप लोग जो देखते हैं कि ब्रिटल होके टूटने लगते हैं या जल जाते हैं उस तरह का नहीं होगा। तो हमेशा 20 वॉल्यूम यूज करिए। और हाँ, अगर हेयर ज्यादा थिक और मोटे हैं तो आप लोग 30 वॉल्यूम यूज करिए। अब आप लोग को इसे अच्छी तरीके से रख देना है फॉइल पेपर में पैक करके। देन आप लोग कुछ टाइम वेट करोगे 35 टू 40 मिनट्स, देन उसके बाद चेक करोगे आप लोग को 9 टू 10 लेवल का लिफ्टिंग मिल चुका है तो ठीक है, नहीं तो फिर से आप लोग एक बार एप्लीकेशन करोगे और अच्छी तरीके से 9 टू 10 लेवल लिफ्टिंग करने के बाद में आप लोग इसे वॉश कर लेना है। वॉश करने के बाद में ड्राई करना है और देन आपको यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो क्रेजी कलर है और ये जो हमारा फंकी कलर है, इन दोनों कलर में से आप लोग कोई भी ब्रांड का यूज कर सकते हो। हम यूज करेंगे यहाँ पर Blue और वॉयलेट, जो कि हमारा स्ट्रिक्स का फंकी कलर है, और इसे आप लोग को डायरेक्टली यूज करना है आपके प्रीलाइट वाले हेयर्स पर। यहाँ पर आप लोग को डेवलपर यूज नहीं करना है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि डायरेक्टली हमने निकाला और डायरेक्ट हम हेयर्स पर अप्लाई कर रहे हैं और हेयर्स पर बहुत ही प्रॉपर तरीके से जब आप अप्लाई कर रहे हो तो देखिए इसमें कलर कितना जल्दी आ रहा है। इसीलिए मैं आप लोग को बोल रहा हूँ कि जब 9 टू 10 लेवल तक लिफ्टिंग हुआ रहेगा तो आप लोगों का कलर बहुत ही बेस्ट आएगा। अब इसे हम लोग रखेंगे कुछ 15 टू 20 मिनट्स के लिए, अच्छी तरीके से बालों में आ जाए। देन उसके बाद में आप लोग इसे वेट करोगे और फिर इसे करोगे आप लोग वॉश। वॉश कर लोगे। वॉश करने के बाद में आप लोग को इसका फाइनल रिजल्ट ड्राई कर लेना है। 100% ब्लो ड्राई करने के बाद में आप लोग देखिए किस तरह से आप लोग का एक फाइनल रिजल्ट बहुत ही अमेजिंग सा मिला है। दोस्तों आप लोगों को कैसा लगा है कलर कमेंट्स करके जरूर बताना दोस्तों। और हाँ दोस्तों, एक हमेशा बात याद रखना कि जब भी आप लोग क्लाइंट को ये क्रेजी कलर फंकी कलर करोगे तो हमेशा क्लाइंट को बताना है कि जिस तरह से वॉश होगा ये वॉश होते होते धीरे धीरे फेड आउट होगा, यानी कि हल्का होते जाएगा। जिस तरह से हम बालों में जो भी क्लाइंट घर पर मेहंदी लगाती है तो जब भी वो वॉश करती है तो मेहंदी का जो ऑरेंज टोन निकलता है उसी तरह हमारा फंकी कलर भी निकलता है, क्योंकि हमारा जो फंकी कलर है वो क्यूटिकल्स के ऊपर ही रहता है, ये अंदर कोटेक्स में जाकर वर्क नहीं करता है। इसकी जो पिगमेंट्स है ये क्यूटिकल के ऊपर ही रहता है, इसलिए जैसे जैसे वॉश करता है ये निकलते जाता है। तो दोस्तों आप लोग को हमेशा क्लाइंट को ये चीज बता देनी है। तो दोस्तों हमारा हो चुका है फाइनल रिजल्ट कंप्लीट, और आप लोग को ये कैसा लगा वीडियो फंकी कलर के ऊपर पूरा डिटेल में कमेंट्स करके जरूर बताना। कलर का बेसिक टू एडवांस लेवल का पूरा टॉपिक हमारे यहाँ पर खत्म होता है। अगला जो हमारे वीडियोस आएगा वो केमिकल से रिलेटेड वीडियोस आएंगे, जो कि आप लोग स्मूथनिंग, केराटिन, बोटॉक्स, इसमें जो भी प्रॉब्लम आती है वो सारी चीजें हम लोग कंप्लीट करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, इसी तरह आप लोग अपना प्यार बनाए रखिए। और हाँ दोस्तों, कमेंट्स करके जरूर बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सा चाहिए, किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। और पुराने जो भी वीडियो है जो हमने basic to advance level complete किया है, नहीं देखे हो, कुछ समझ में नहीं आता है तो पीछे जाइए और पीछे के जब बेसिक आप लोग जो वीडियो है वो देख लोगे तो आप लोग का जो भी डाउट है मन का वो पूरा क्लियर हो जाएगा। इसलिए आप लोग को मैं हमेशा बोलता हूं कि बेसिक वीडियो जरूर देखिए। तो हेयर कलर साइंस से रिलेटेड जो हमने प्लेलिस्ट बनाई है उसमें पूरा बेसिक टू एडवांस लेवल का वीडियो है। चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए और इसी तरह आप लोग का आपका वीडियो आता रहेगा।